नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। शुरुआत करेंगे Uttarakhand बुलेटिन की। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की हल्द्वानी के दो दिन के दौरे को लेकर कांग्रेस के विरोध का पुलिस ने बलपूर्वक कुचलने का प्रयास किया है। हल्द्वानी के पार्क में मुख्यमंत्री का पुतला फूंकने जा रहे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को पहले पुलिस ने रोकने की कोशिश की, लेकिन जब वह नहीं माने तो पुलिस ने बलपूर्वक पुतला उनसे छीन लिया। इस दौरान पुलिस की कांग्रेसी कार्यकर्ताओं से तीखी नोकझोंक भी देखने को मिली। और वहीं कुंभ मेले में लोगों के बिछड़ जाने की कहानियां बहुत पहले से चलती हुई आई हैं। खासतौर पर छोटे बच्चे और बुजुर्ग का आस्था के इस महासैलाब में विशेष ध्यान रखा जाता है। लेकिन इस बार हरिद्वार में होने जा रहे कुंभ मेले में पुलिस इसको लेकर बेहद संजीदा है। कुंभ मेले में लोगों को अपनों से मिलाने के लिए खोया पाया केंद्र और एसआई जैसे साधनों का इस्तेमाल तो किया ही जाएगा। इसके साथ ही कुंभ मेला पुलिस ने सुरक्षित महफूज बचपन नाम की एक संस्था के साथ हाथ मिला लिया है। संस्था के कार्यकर्ता मेले में आने वाले लोगों के छोटे बच्चे और बुजुर्ग का पंजीकरण कर उनकी जेब में उनके माता-पिता का नाम, पता और फोन नंबर लिखकर एक पर्ची डाल देंगे, जिससे कोई भी बच्चा या बुजुर्ग लापता हो जाता है तो उनके माता-पिता से संपर्क किया जा सकता है। चमोली में आपदा को 12 दिन हो गए हैं। लगातार एनडीआरएफ टीम कार्रवाई में जुटी हुई है। सुबह एनडीआरएफ की टीम ने एनटीपीसी सुरंग के अंदर से एक शव को बरामद किया है और साथ ही एक मानव अंग भी बरामद किया है, जिसके बाद मृतकों की कुल संख्या उनसठ पहुंच गई है। हरिद्वार में 25 फरवरी को निकाली जाएगी श्री गंगा सभा की धर्म ध्वजा यात्रा। ब्रह्मकुंड पर स्थापित होगी धर्म ध्वजा, जिसको चलते श्री गंगा सभा तैयारियों में जुटी हुई है और साथ ही श्री गंगा सभा ने मेला अधिकारी दीपक रावत को भी निमंत्रण पत्र दे दिया है। हरिद्वार महाकुंभ 2021 को लेकर तैयारियां अंतिम चरण में है। वर्तमान समय में महाकुंभ को लेकर व्यवस्थाएं लगभग पूरी हो चुकी हैं। इसके साथ ही Uttarakhand सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि महाकुंभ मात्र 30 दिन का होगा, यानी 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक महाकुंभ का आयोजन किया जाएगा। कुंभ की व्यवस्थाओं को पूरा कराने के लिए प्रशासन अपने स्तर पर तैयारियां कर रहा है।
कुंभ को लेकर स्थिति स्पष्ट है। कुंभ का पीरियड जो है वो कम कर दिया गया है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने डायरेक्शन दिए थे कि कुंभ का पीरियड कम किया जाए, तो कुंभ का पीरियड 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक कर दिया गया। ट्रेनों के संचालन के लिए स्पष्ट किया गया कि कोई विशेष ट्रेन आप नहीं चलाएंगे और जो मुख्य स्नान दिवस हैं, जब शाही स्नान होते हैं, तो उसमें भी रिक्वेस्ट की गई है कि ट्रेन आप न चलाएं, लेकिन इवैक्यूएशन के लिए ट्रेन रखें, बाहर जाने के लिए ट्रेन रखें।
ये रेलवे मंत्रालय से अनुरोध किया गया है।
बसों के संचालन के लिए क्या रहेगा सर?
बसों के संचालन को लेकर भी यही स्थिति है कि अब नई बसें जो हैं वो बिना Uttarakhand सरकार की अनुमति के नहीं चलाएंगी। और रेलवे से ये भी अनुरोध किया गया कि जो भी आएंगे वो उनका टेस्ट कर लें कि वो कोविड नेगेटिव है।
देश भर में पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस के बढ़ते दामों के विरोध में देहरादून में कांग्रेस ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। पूर्व कैबिनेट मंत्री दिनेश अग्रवाल के नेतृत्व में सैकड़ों कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने आईएसबीटी चौक में एकत्रित हुए हैं, जहां उन्होंने केंद्र सरकार का पुतला दहन कर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। कृषि कानूनों के विरोध में ऊधम सिंह नगर में रुद्रप्रयाग किच्छा रोड पर स्थित टोल प्लाजा पर किसानों ने धरना प्रदर्शन करते हुए टोल नाकों को खोल दिया है और सभी गाड़ियों की आवाजाही पर टोल फ्री करा दिया। इसके बाद किसान एनएच चौहत्तर पर भी धरने पर बैठ गए हैं। किसानों ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है और कहा है कि जब तक सरकार तीनों कृषि कानून बिल वापस नहीं लेगी, जब तक किसान आंदोलन जारी रहेगा।
देखिए, आज पूरे देश के अंदर रेल रोको और तमाम राज्यों में जहां रेल नहीं है वहां पर बाजार बंद और या रोड रोकने का कार्यक्रम संयुक्त मोर्चे का है। आज उधम सिंह नगर में जगह जगह पर रेल भी रुकी है और ये टोल हमने फ्री करने का चेतावनी दी थी कि पूरे राज्य, पूरे देश के अंदर कहीं भी किसानों से टोल नहीं लिया जा रहा, लेकिन देवरिया टोल पर जबरन वसूली हो रही है किसानों से। आज संकेतिक है और चेतावनी है, अगर किसानों से टोल लेना बंद नहीं करेंगे तो आगामी कुछ दिनों के अंदर एक तारीख को महापंचायत है, एक तारीख से हम इसे अनिश्चितकाल के लिए टोल सभी नागरिकों के लिए उठा देंगे, खोल देंगे। अगर ये टोल लेना किसानों से बंद नहीं होगा, किसानों को उत्पीड़न और गुंडागर्दी टोल और प्रशासन बंद नहीं करेगा। आज की ये बड़ी पंचायत, आज टोल प्लाजा पर हजारों जो किसान पहुंचे हैं वो इस काले कानूनों के आक्रोश के खिलाफ जो पिचासी दिन से आंदोलन कर रहे हैं, उनके साथ जो प्रशासन और टोल वाले जो अभद्रता, गुंडागर्दी और जबरन कर रहे हैं, उसके खिलाफ लोग निकले हैं।
और वहीं लालकुआ कृषि कानून के विरोध में संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से देश भर में जारी ट्रेन रोको आंदोलन अब खत्म हो गया है, जिसके चलते यहां पर रेलवे पुलिस खास तौर पर अलर्ट यहां पर देखने को मिली थी। आंदोलनकारियों से निपटने के लिए रेलवे पुलिस ने विशेष तौर पर तैयारी कर रखी थी। रेलवे पुलिस द्वारा स्टेशन पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई थी। ट्रेन रोकने की किसी भी कोशिश को विफल करने के लिए पूरे रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ और जीआरपी कर्मियों को भी तैनात किया गया था। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।